नमस्कार दोस्तों, life and you pregnancy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। garbhavastha में आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है गर्भ में बच्चे का सही से विकास हो, उसके सारे के सारे अंग अच्छे तरीके से बने, उसके मस्तिष्क का विकास अच्छे तरीके से हो, यानी कि कुल मिला के आपका बच्चा स्वस्थ पैदा हो और उसको किसी भी प्रकार के कोई भी जन्म दोष ना हो, बच्चे का वजन सही तरीके से बढ़े। तो कुल मिला के बच्चे के लिए आपको pregnancy में क्या कुछ खाना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, इसके लिए आपको कुछ बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। अगर बच्चे का वजन कभी कम रह जाता है तो आपको विशेष प्रकार के डाइट की आवश्यकता भी पड़ती है। तो आइए समझते हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें खानी हैं जिससे बच्चे का विकास एकदम सही तरीके से चले। तो डाइट में दोस्तों सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप सलाद काफ़ी अच्छी मात्रा में खाएं। सलाद जैसे कि खीरा, टमाटर, प्याज, गाजर, मूली, ककड़ी, जो भी सीजनल रॉ वेजिटेबल्स आप खा सकते हैं उनको आपको खाना चाहिए। इसमें आप ब्रोकली भी ऐड कर सकते हैं या फिर हरे पत्तेदार सब्जियां भी ऐड आप कर सकते हैं। तो सैलेड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इससे आपको बहुत ही कम फैट कैलोरीज मिलती हैं, पानी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा मिलती है, जिससे कि आपको सबसे पहले तो डिहाइड्रेशन नहीं होता है। शरीर के जो भी विषैले तत्व होते हैं वो पेशाब के रास्ते बाहर आते हैं, आपके शरीर के मुक्त कण नहीं बढ़ते हैं जो कि आपके बच्चे के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं। साथ ही में इनके अंदर पोषक तत्व तो बहुत सारे होते ही हैं, जैसे कैल्शियम हो गया, पोटेशियम हो गया, फोलेट, फाइबर, विटामिन ए। तो इन सबसे बच्चे का डेवलपमेंट अच्छा होता है। फाइबर से आपको कब्ज़ की शिकायत भी नहीं होती है। तो आप सैलेड कभी भी खा सकते हैं, जब भी आपको भूख लगे तो आप सैलेड ज़रूर खाइए। इससे आपका पेट भी भरेगा, बीच-बीच में जो बच्चे के लिए पोषक तत्व चाहिए होते हैं उसको डाइट की आवश्यकता पड़ती है तो वो आप सैलेड से पूरी कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों, आपको प्रोटीन युक्त आहार लेना चाहिए। प्रोटीन में आपको दालों का प्रयोग करना चाहिए। बीन्स आप खा सकते हैं, जैसे कि सोयाबीन हो गई, राजमा की दाल हो गई। तो हर एक प्रकार के दालों में आपको प्रोटीन काफ़ी अच्छी मात्रा में मिलता है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप मीट खाइए, अंडा खाइए, लेकिन एक बात का ख्याल रखिए कि मीट और अंडा अच्छे तरीके से पका हुआ होना चाहिए। कच्ची अगर ये चीज़ रह जाती हैं तो आपको इससे नुकसान हो सकता है। इसके अलावा आप दूध का सेवन करें, दही का सेवन करें, पनीर का सेवन करें, तो इससे आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन मिलता है। दोस्तों, प्रोटीन जो होता है डायरेक्टली असर करता है बच्चे के वजन के ऊपर। जितना ज़्यादा आप प्रोटीन खाते हैं उतना बच्चे का वज़न बढ़ता है। तो अगर आपको pregnancy में कभी भी शिकायत इस तरह की दिख रही है कि बच्चे का वजन नहीं बढ़ रहा है, बच्चे की ग्रोथ सही तरीके से नहीं हो रही है, तो प्रोटीन डाइट आप थोड़ी सी और बढ़ा लें। इसके लिए आप प्रोटीन ड्रिंक्स भी पी सकते हैं। आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं कुछ प्रोटीन ड्रिंक्स का लिंक्स दे दूंगा, आप उनको कंसीडर कर सकते हैं। pregnancy में अपनी दवाइयों को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। कुछ प्रीनेटल्स विटामिन्स आप अपने डॉक्टर से प्रेस्क्राइब जरूर करवाएं, इससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। बच्चे का वजन अगर कम रह जाता है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछिए प्रीनेटल विटामिन्स के बारे में। ड्राई फ्रूट्स या फिर सूखे मेवे, इनका भी बहुत ज़्यादा महत्व होता है pregnancy में। बच्चे का वजन अगर कम रह गया है या बच्चे का विकास सही तरीके से नहीं हो रहा है तो सूखे मेवे से आपको काफ़ी अच्छा विटामिन, प्रोटीन, फैट इस तरीके के न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं जो कि बच्चे के विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। बादाम खाइए, किशमिश खाइए, काजू, मुनक्का, अंजीर, अखरोट, तो जो ये सारे मेवे होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए होते हैं। आपको प्रतिदिन एक मुट्ठी भर मेवे ज़रूर खाने चाहिए, लेकिन मेवों को खाने से पहले दो बातों का ख्याल रखें। एक, अपने डॉक्टर से पहले ज़रूर पूछ लें कि क्या आप ड्राई फ्रूट्स सेवन में ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, क्योंकि कुछ प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए जिनकी pregnancy सही नहीं चल रही होती है उनको ज़्यादा गर्म नहीं खाना चाहिए। दूसरा दोस्तों, मेवे खाने से पहले रात भर इन मेवों को भिगा लें पानी में और सुबह उठ के मेवे का सेवन करें। इससे आपको पूरे दिन भर के लिए ताकत मिलती है और अगर आप दिन के बीच में भी खाना चाहें तो भी आप खा सकते हैं, लेकिन कोशिश यही करिएगा कि मेवे को आप पहले अच्छे तरीके से पानी में भिगा लें, उनकी गर्मी निकाल लें और अब अगर बादाम खा रहे हैं तो उनके छिलकों को उतार के ही खाएं, क्योंकि ये आपको पचाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत करते हैं। और साथ ही साथ में जो बादाम का जो ऊपर की जो त्वचा होती है, अगर उसके साथ आप बादाम को खाते हैं तो इससे आपको बादाम के पूरे गुण सही तरीके से नहीं मिल पाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अपने डाइट में आप आयरन की मात्रा अच्छी रखें। आयरन जिन भी फल में, सब्जियों में अधिक होता है, आपको उनका सेवन ज़्यादा करना चाहिए। आप चुकंदर खाएं, अनार खाएं, शकरकंदी खाएं, गाजर खाएं, इनमें काफ़ी अच्छी मात्रा में आपको आयरन मिलता है। इससे हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन का उत्पादन सही तरीके से होता है। हमारे रक्त की गुणवत्ता अच्छी बनी रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे दो फायदे मिलेंगे दोस्तों आपको। एक तो आपको आयरन की कमी नहीं होगी और जिसके कारण आपको एनीमिया का रोग नहीं होगा। दूसरा, खून की गुणवत्ता बढ़ेगी तो बच्चे तक अच्छी मात्रा में आयरन पहुंचेगा और उसका विकास भी अच्छे तरीके से होगा। इस समय पे आपके डॉक्टर ने आपको आयरन की गोलियां ज़रूर और ज़रूर लिखी हुई होंगी, उनका आप नियमित सेवन करते रहें। पूरे दिन भर में आप आठ से लेकर दस ग्लास पानी अवश्य पिएं। पानी आपको गुनगुना पीना है, बहुत ठंडा पानी का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। पानी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपके शरीर को हाइड्रेट रखने के लिए बहुत ज़्यादा काम आता है। साथ ही में बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए। एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल नीचे ना आ जाए, सामान्य रहे। और भी आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलती है जब आप आठ से लेकर दस ग्लास पानी पीते हैं। सलाद से भी आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में पानी मिल जाता है। जूस आप पिए, उससे भी आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में पानी भी मिलता है और मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स भी मिलते हैं। इसके अलावा आप नारियल पानी का सेवन ज़रूर करें और फलों का सेवन करें, जिससे कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता तो बढ़ती ही है, साथ ही में आपको पानी की काफ़ी अच्छी मात्रा भी मिल जाती है। अपने आप को एकदम पॉजिटिव रखें, खुश रहें, कोई भी फालतू की टेंशन ना लें। तो आप अपनी मनोदशा एकदम सही रखें। आप जैसी अपनी मनोदशा रखेंगे वैसे ही असर बच्चे के ऊपर भी पड़ता है। आप खुश रहेंगे तो बच्चा भी खुश होता है और अगर आप दुखी रहेंगे तो बच्चा भी अंदर दुखी होता है। तो इसीलिए टेंशन को इस समय पे बाय बाय करें, एकदम खुश रहें और अपने बच्चे के बारे में एकदम पॉजिटिव सोचें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि आप आने वाली वीडियोस का कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। मिलते हैं अगली pregnancy वीडियो में। नमस्कार।